गुड इवनिंग स्टूडेंट, आप सभी विद्यार्थियों का द क्लास, ये अब समझो आप लोग बच्चे आपका द क्लास पे नहीं, अभी हम लोग EAD ONLINE CLASSES पे हम लोग यहाँ पर हैं। तो सभी विद्यार्थी सबसे पहले तो क्लास को शेयर कीजिएगा उन सभी ग्रुपों में जिन ग्रुपों से आप लोग जुड़े हो, ठीक है ना। उन सभी ग्रुपों में आप लोग क्लास को शेयर करेंगे जिन ग्रुपों से आप लोग जुड़े हो, ठीक है। हर एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जस्ट वन, जस्ट वन मिनट, जस्ट वन, अभी यहाँ पे कुछ चलेगा, हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं, जल्दी से क्लास स्टार्ट करते हैं आपकी। आप सभी विद्यार्थी पहले तो क्लास को शेयर कीजिएगा, सभी विद्यार्थी क्लास को शेयर करते हुए चलेगा, ठीक है ना। सभी विद्यार्थी क्लास को शेयर करते चलेगा, ठीक है ना। चलेगा बच्चे, हम लोग चले क्लास स्टार्ट करते हैं। और एग्जाम 2021 हमारी यहाँ पे क्लास है जो कि आपका प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों पे बेस पर, आपका करंट बेस पर, और उसके साथ साथ आपका कौन सा रहेगा, आने वाले एग्जामों में हमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उस बेस पर रहेगा। चलिए पहला सवाल देखेगा, कोनेरू हम्पी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है या उन्होंने किस खेल में उत्कृष्ट कार्य किया, ठीक है ना। तो आपसे ये पूछा गया आपका कोनेरू हम्पी कौन से खेल से रिलेटेड, आपका चेस ऑप्शन में दिया गया, बिलियर्ड्स आपके ऑप्शन में दिया गया, मुक्केबाजी या टेनिस, आपके सामने ऑप्शन क्या रहेगा। Good evening, good evening all dear student, good evening. Neelam Kumari, Usha Prajapati, Abhishek Gaurav, Jai Kumar, Neeraj Pal, Rahul Pandey, Vipin Sagar, Ravi Kumar R K और Ankush electrical engineer. Good evening all dear student. जितने कमेंट्स मैं देख पाया हूं बस इतने नाम ले सकता हूं, आगे आप लोगों के नाम मैं कमेंट्स समझो, जब आंसर क्वेश्चन करूंगा तब पूछूंगा, ठीक है ना। तो देखिएगा, तो इस सवाल का सही आंसर क्या आएगा आपका, ये चेस से जुड़े कोनेरू हम्पी, जिन्होंने रसिया के अंदर विश्व जो आपका रैपिड चैंपियनशिप जीता था, जिस कारण से इनका नाम आप लोगों ने कहां पर सुना होगा, तो यहां पर आप लोगों ने 2020 में कोनेरू हम्पी का नाम सुना था। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, किसे नए थल सेना प्रमुख के रूप में नामित किया गया। अगला सवाल देखेगा, किसे थल सेना, देखेगा कम्युनिटी में आप लोग गए होंगे तो वहां पर भी आपको इस सवाल देखने को मिला। सवाल क्या दिया गया, who has been named as the new deputy chief of army staff, किसे चुना गया ऐसा सवाल पूछा गया आपका, किसे नए थल सेना प्रमुख के रूप में नामित किया गया? तो किसे किया गया आपका? बिल्कुल शांतनु दास। जिन बच्चों ने सी आंसर दिया उनका बिल्कुल सही आंसर है। सभी विद्यार्थी क्लास को शेयर भी करेंगे और जो भी विद्यार्थी क्लास में नया जुड़ता है या चैनल पर नया विजिट करते तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाले सभी अपडेट मिलते रहेंगे। चलिए जल्दी चलिए, सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक भी करते रहेगा। बिल्कुल नहीं, जिन बच्चों ने एम एम नारवा ने आंसर दिया, यहां पर देखेगा deputy chief of army staff पूछा गया। यहां पर आर्मी यानी कि हमें सेना प्रमुख नहीं पूछेंगे, सेना प्रमुख कौन है यहां पर समझो आपका नए बच्चा आपका नए थल सेना प्रमुख यहाँ पर, अच्छा यहाँ पर पूरा आपका क्लियर नहीं हो पाया, ये ये डेप्यूटी रहेगा बच्चा आपका, ठीक है ना। नए उप आएगा यहाँ पर, उप थल, थल सेना प्रमुख, उप थल सेना प्रमुख के रूप में किसे नामित किया गया, ठीक है ना, ऐसा आना चाहिए था आपका। तो यहाँ पर सिर्फ थल, थल सेना लिखा हुआ ना, उप थल सेना प्रमुख। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। निम्नलिखित में से कौन सा खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का आधिकारिक शुभंकर था? ये सवाल भी आपके एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो इस वजह से पूछा, समझो आपका, ठीक है ना, ये ध्यान दीजिएगा, ये सवाल भी पूछा गया था आपके क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन क्या था, थोड़ा क्वेश्चन देखो, वो क्वेश्चन में आपने गलती नहीं करी, वो क्वेश्चन में मिसप्रिंट था, उप आना चाहिए था ना, उप थल सेना अध्यक्ष आता तब आप सही कर लेते। वैसे जो क्वेश्चन लिखा था उसके हिसाब से आपने एम एम नारवा ने आंसर दिया, समझो, लेकिन इंग्लिश में आपका सही था। चलो देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का आधिकारिक शुभंकर था। देखिएगा जो मस्कट होता है वहां की पहचान, मैं कहता हूं जैसे आपका अगर उत्तराखंड के अंदर कोई गेम होता है तो मोनाल हो गया, ये यहाँ पर कस्तूरी मृग हो गया, उससे क्या बनाया जाता है आपका शुभंकर के तौर पर बनाया जाता है, ठीक है ना। तो उसी तरह से आपके पूछा जाए गया कि 2020 में खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कहां पर होता है? गुवाहाटी के अंदर होता है। तो गुवाहाटी के अंदर आपका क्या है, विजया करके बच्चा समझो, विजया प्लेस करके जो जगह है उसे यहां पर मस्कट के तौर पर बनाया गया था। कब? 2020 में खेलो इंडिया यूथ गेम में। जिन बच्चों ने यहां पर आंसर ए दिया बिल्कुल सही आंसर होगा, आप लोग क्रॉस चेक कर सकते हो। खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन अब तक कितनी बार? चार बार हो, समझो तीन बार हो चुका है। पहला आपका 2018 में दिल्ली के अंदर, 2019 में पूरे महाराष्ट्र में, 2020 में आपका गुवाहाटी असम में हुआ और 21 में होगा अपना हरियाणा पंचकुला के अंदर, समझो। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। थॉमस कप और उबेर कप का नाम सुना आपने तो किस क्षेत्र में सुना है? थॉमस कप और उबेर कप का नाम आप लोगों ने सुना तो किस क्षेत्र में सुना? सभी विद्यार्थी आंसर देते रहेंगे, सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का आंसर देते रहेंगे। थॉमस कप और उबेर कप का नाम हमने किस क्षेत्र में सुना? इसका आंसर क्या बनेगा? लॉन्ग टेनिस या आपका गोल्फ या आपका टेबल टेनिस या इनमें से कोई नहीं।
गलत नहीं करना। देखिएगा गलत हो गया हो लेकिन गलत नहीं करना है आपको, गलत नहीं करना है, ठीक है ना। चलेगा, इसका राइट आंसर क्या बनेगा आपका? बिल्कुल इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये बैडमिंटन से है। समझो ये खेल किससे संबंधित है आपका? देखिएगा थॉमस कप और उबेर कप आपका बैडमिंटन से आपने ए आंसर दे रहे बहुत सारे बच्चे। यहां पर बहुत सारे बच्चे ए आंसर क्यों दे रहे हो आप लोग? आप लोगों को मैंने बताया एक शॉर्ट नोट्स तैयार कीजिएगा, उस शॉर्ट नोट्स में आप लोग नेशनल जो आपका क्या स्कीम है, राष्ट्रीय योजनाएं हैं, अलग अलग देशों की करेंसी है, अलग अलग खेलों के आपके जो प्लेयर हैं उनके नाम लिखिएगा, जिससे कि आपको एक छोटी सी नोट समझो आपका इनमें से कोई नहीं डी आएगा, यानी कि ये किससे आपका थॉमस और उबेर कप बैडमिंटन से है, ठीक है ना। चलेगा, डी आएगा इसका आंसर। सब लोग आपका ए पे ए आंसर देते जा रहे हो। इस सवाल का आंसर देखिएगा, राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान से 2020 में कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? समझो 2020 में कितने खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, इसका तो देखते हैं क्या सभी लगभग लगभग देखिएगा, देखिएगा बहुत सारे बच्चे, देखिए मैंने आपको कहा ना हमारी सबसे बड़ी कमजोरी होती है कि हम पहले तीन में आंसर ढूंढते हैं। मैं कई बार बता चुका आपको कि नन ऑफ दीज भी ऑप्शन में रहता है, 100 में से 10 क्वेश्चनों में नन ऑफ दीज भी रहता है, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। Good evening, good evening Vivah Shani बच्चा, गुड इवनिंग ये डी अर्चना, रूपाली आनंद, राकेश कुमार, जय कुमार, रवि आरबी, राकेश कुमार यहाँ पर, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर जो दिया गया आपका, यहाँ पर बात की जा रही है तो किसे दिया गया आपका, तो ये लगभग हमारे कितने 2020 में 5 लोगों को, यानी कि 5 जो एथलीट है उन्हें क्या किया गया आपका, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यहां से थोड़ी सी छोटी चीज समझिएगा, यदि आप भारत में एक एथलीट होते तो आपको सबसे बड़ा सम्मान कौन सा दिया जाता, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से आपको सम्मानित किया जाता, ठीक है ना। जिसकी शुरुआत कब से हुई देखिएगा, इसकी शुरुआत आपका 1991 से हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में होती है। उस समय पर पहली बार यह अवार्ड किसे मिलता है आपका, विश्वनाथ आनंद को दिया जाता है। किसमें, चेस में दिया जाता है। देखिएगा बहुत बढ़िया, अभिषेक गौरव बच्चे ने यहाँ पर नाम मेंशन किया है, शैफू गुप्ता ने नाम मेंशन किया है, और ये कृष्णा बच्चे ने यहाँ पर नाम मेंशन किया है, यानी कि किन किन को दिया गया। देखिएगा रोहित शर्मा क्रिकेट से आपके, मरियप्पन बच्चे आपका, ठीक है ना, इन्हें किसमें दिया गया, पैरा ओलंपिक में दिया गया। मनिका बत्रा का नाम आपने किसमें सुना है, लॉन्ग टेनिस में चलेगा। विनेश फोगट का नाम आपने किसमें सुना है, विनेश फोगट का नाम आप लोगों ने सुना किसमें, रेसलिंग में। और रानी रामपाल का नाम आपने किसमें सुना, सॉरी आपका हॉकी में, समझो। तो इन 5 लोगों को 2020 में 29 अगस्त को स्पोर्ट्स डे के अवसर पर, यानी कि खेल दिवस के अवसर पर क्या दिया गया, देश का सबसे बड़ा खेल सम्मान दिया गया। तो वो कौन सा दिया गया आपका, बिल्कुल चलेगा नेक्स्ट भी बढ़ेंगे। बिल्कुल देखिएगा जिन बच्चों ने आंसर दिया उन सभी का नाम मैंने बताया यहां पर। देखिएगा।
यहां पर क्या दिया गया आपका, एलिसा वर्दी का नाम सुना आपने, सिमोना हेलेप का नाम सुना और वीनस, यहां पर समझो वीनस विलियम का नाम सुना। तो ये किस खेल से संबंधित है, ये प्लेयर आपका कौन से खेल से संबंधित है? बैडमिंटन, लॉन्ग टेनिस, गोल्फ या बास्केटबॉल। और सभी विद्यार्थी ध्यान दीजिए, कल मॉर्निंग में फिर से आपका शनिवार स्पेशल आप लोग रिमाइंडर लगा दीजिएगा, छह बजे आपकी क्लास होगी, सौ नंबर के सवाल होंगे आपके, यानी कि सौ एमसीक्यूज रहेंगे आपके, जिसमें आप अपना मूल्यांकन कर सकते हो कि हमारी तैयारी किस लेवल पर है, समझो आपका। तो सौ सवालों का आपका प्रैक्टिस सेट रहेगा, यानी कि आपका अभ्यास, तो वहां अपना मूल्यांकन कीजिएगा। क्लास आपकी मॉर्निंग में छह बजे शुरू होगी और उसमें इसी तरह के सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा आपका, जो सवाल आपके सामने दिया गया तो इसका सही आंसर आएगा आपका किससे, तो सिमोना हेलेप का नाम आप लोगों ने लॉन्ग टेनिस में सुना होगा, समझो। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, इंडियन क्रिकेट, जब समझो आपका आईपीएल होता है और अभी तक आईपीएल से सवाल नहीं आया आपके पास, तो कौन सा cricketer Indian Premier League IPL 2020 में ऑरेंज कैप विजेता था? आईपीएल आपने जरूर देखा होगा, समझो मुझे तो नहीं लगा समय, लेकिन अगर आप लोगों को समय लगा होगा, लॉकडाउन के दौरान ही हुआ था शायद मैच, तो उस दौरान आप लोगों ने देखा होगा। तो आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग 2020 में ऑरेंज कैप विजेता, सबसे ज्यादा रन बनाते होंगे ना, बिल्कुल। क्वेश्चन देखेगा आपके सामने दिया गया, हाँ चलेगा, देखेगा क्वेश्चन देखिएगा। राहुल पांडे बच्चे कहते हैं कि सर क्वेश्चन कहां से आएंगे, चलो उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। केएल राहुल बहुत बढ़िया, केएल राहुल इन्होंने लगभग 670 रन बनाए, शायद मुझे जहां तक ध्यान है 670 रन बनाए इन्होंने इस बार आईपीएल 2020 में। और ऑरेंज कैप की बात करी गई ना, तो आपका पर्पल कैप किसे मिला था आपका, तो कसीदर रबाडा करके था आपका, जो दिल्ली डेयरडेविल्स में था, उन्होंने 30 विकेट लिए थे, ठीक है। तो चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखेगा, आईसीसी के द्वारा जो स्पोर्ट्स में सलाइवा किया गया आपका, सलाइवा बैन जो रूल निकाला गया था, इसके तहत पहले क्रिकेटर जिन्हें क्या किया गया, नियम का उल्लंघन करने के लिए क्रिकेट से प्रतिबंधित किया गया। यानी कि आप पर ध्यान दीजिएगा, आईसीसी की जो लार प्रतिबंध नियम, समझो बॉल को क्या करना बच्चा, ग्रिप को गीला करना, समझिए क्या होता था क्रिकेट में, समझिए आपका आम बात थी, लेकिन अब इसे क्या कर दिया गया, इसे प्रतिबंधित कर दिया गया। तो सलाइवा बैन जो रूल है बच्चे इसके तहत सबसे पहले अगर किसी को प्रतिबंधित किया गया वो कौन है आपके? डॉम सिल्वी। समझो किसका नाम आपका? डॉम सिवली का नाम आएगा। इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच में ये मैच खेला जा रहा था, जहां पर इन्हें इस नियम के तहत आपका उल्लंघित किया गया, समझो उल्लंघन के तहत आपका प्रतिबंधित किया गया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल देखेगा, कहां पर शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन 2022 में होंगे? अब देखिए इसका आंसर कौन देता है, where is the winter Olympic game 2022। समझो 2022 में ओलंपिक खेल जो कौन से होंगे आपके? शीतकालीन होंगे, तो कहां पर होंगे? आंसर देते रहेगा। ओलंपिक खेल देखिएगा दो तरीके से होता है आपके, समर और विंटर। कल बताया हुआ आप लोगों को, कल अच्छे से बता रखा आपको। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर 11, और सभी विद्यार्थी क्लास को शेयर भी करते रहेगा, सभी विद्यार्थी देखेगा बिल्कुल बीजिंग चाइना में होगा 2022 में, तो यहां आंसर आ चुका है। अहिल्या समझ यहां पर किसका? राकेश कुमार, विभा बच्चे यहाँ पर सैनी, बिल्कुल सभी विद्यार्थियों का चाइना, चाइना बिल्कुल बहुत बढ़िया, चीन में होगा। डी आंसर आएगा इसका। इस सवाल का राइट आंसर क्या था आपका? डी, चीन में होगा शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन। ये शीतकालीन आपका विंटर ओलंपिक। अगर समर ओलंपिक की बात करता आपका 2021 में होना है, जो 20 में होना था अब 21 में हो रहा है आपका, तो 21 में कहां पर हो रहा है हमारा? तो ये होगा आपका टोक्यो जापान के अंदर 2021 में। चलेगा नेक्स्ट सवाल देखिएगा, अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। यहां पर क्या दिया गया देखो, कुछ टर्म्स दिए गए आपके, ठीक है ना। कौन से दिया गया आपका? बंटिंग दिया गया आपका, डायमंड दिया गया आपका, आंट रबर करके दिया गया, समझ लो आंट रबर करके दिया गया आपका। ये शब्द किससे जुड़े हुए टर्म्स यहां पर समझो आपका associated with the game of, यानी किससे जुड़े हुए। तो डायमंड हो गया आपका, आंट रबर हो गया आपका, ये शब्द किससे जुड़े हैं? बाकी दो शब्द तो मैंने नहीं सुने, लेकिन डायमंड शब्द तो मैंने आपको सुनाया भी है और आप लोगों ने सुना भी है, यानी किससे जुड़ा हुआ है डायमंड शब्द कहां पर। अच्छा सबसे पहले आंसर मैंने दिया, बिल्कुल रूपाली आनंद बच्चे कहते हैं कि सबसे पहले आंसर मैंने दिया, तो देखेंगे बच्चे बिल्कुल आपके सभी विद्यार्थी देखेगा आपके कमेंट्स बहुत तेजी से आते हैं, तो मैं रेंडमली कमेंट्स देख पाता हूं, समझो चलेगा। तो इस सवाल का आंसर क्या बनेगा आपका? ये डायमंड शब्द किससे जुड़ा आपका? तो डायमंड शब्द आपका बेसबॉल से जुड़ा हुआ है। डायमंड कब आपका बेसबॉल से जुड़ा हुआ है, और अमेरिका का राष्ट्रीय खेल भी क्या आपका बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल भी है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल यहां पर दिया गया कि 2028 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस शहर में होगा? ग्रीष्मकालीन का मतलब आपका समर, समर ओलंपिक आपका 20 की जगह पर 21 में हो रहा है, फिर आपका 24 में होगा, फिर आपका कब होगा?
28 में होगा, तो 24 में पेरिस फ्रांस के अंदर होगा, समझो। तो 28 में कहां पर होगा, ऐसा सवाल अगर हमसे पूछा जाए तो आंसर क्या आएगा कि 28 में कहां पर होगा, तो 28 में आपका कहां पर होगा, लॉस एंजलिस में होगा। समझो आपका 2028 में से अमेरिका होस्ट करेगा ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन। डी आंसर आएगा आपका, बिल्कुल डी आंसर आएगा। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट बढ़ेंगे। देखिएगा आज के समय पर आप लोगों की जो तैयारी है ना बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच चुकी है। बस कहीं पर भी अपनी तैयारी को छोड़ना मत बच्चा, ठीक है ना। जब तक सिलेक्शन नहीं हुआ, मैं ये कहूंगा इसमें बहुत सारी चीजें नया जोड़ते चलेगा, लेकिन जो पुरानी चीजें ना उन्हें भी रिवीजन करते हुए आगे बढ़िएगा। इनमें से कौन सा शब्द जो यहाँ पर किससे बच्चा घरेलू जो डोमेस्टिक क्या होते हैं, डॉग होते हैं, घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। जैसे हम लोग कहते हैं फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं, शैवाल का, समझो। ऑन्कोलॉजी में किससे करते हैं, कैंसर का अध्ययन करते हैं। इकोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं, ठीक है ना। तो उसी तरह से यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा आपको साइनोलॉजी करके बात करेंगे, इसमें किसका अध्ययन होगा, तो यहाँ पर जो डोमेस्टिक जो कुत्ते हैं तो उनका अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है। वर्तमान समय पर केंद्रीय कैबिनेट में पेट्रोलियम एंड गैस जो आपका नेचुरल गैस मिनिस्टर है वो कौन है, तो आप लोगों के सामने ऑप्शन दिया गया गजेंद्र सिंह शेखावत, धर्मेंद्र प्रधान या प्रहलाद जोशी, या यहां पर क्या दिया गया गिरिराज सिंह। तो मुझे जहां तक याद है कि धर्मेंद्र प्रधान है वर्तमान समय पर। कौन है वर्तमान समय पर? तो आपका आंसर भी क्या है, बिल्कुल धर्मेंद्र प्रधान वर्तमान समय पर पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय इन्हीं के पास है। चलिएगा शेयर कीजिएगा और उन सभी विद्यार्थियों को जोड़ेगा जिनकी अब तक नींद नहीं खुली है। गोरखपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? गोरखपुर शहर अपने उत्तर प्रदेश में, मैंने आपको दो तीन शहर बता चुका हूं, जैसे लखनऊ, समझो, जैसे आपका जौनपुर, पूछेगा आपका जरूर एग्जाम में, समझो जौनपुर कहां पर है, अगर एग्जामिनर पूछेगा तो आपका आंसर क्या बनेगा, जौनपुर शहर कहां पर है, तो ये तो दोनों के दोनों आपके गोमती नदी के किनारे, ठीक है ना। गोरख समझो तो यहां आंसर क्या आएगा आपका कि या समझो आपका गोरखपुर शहर कौन सी नदी के किनारे बसा आपका, राप्ती नदी के किनारे। गोरखपुर शहर आपका ए आएगा, राप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के लिए तानसेन सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया? संतूर वादक है वो, कौन है बच्चा आपका? संतूर वादक है। तानसेन सम्मान जो संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। तो 2020 में किन्हें दिया गया? बिल्कुल जल्दी से आंसर दीजिएगा सभी विद्यार्थी। बहुत बढ़िया। अब हमें 100 पहुंचने के लिए सिर्फ कितने 30 स्टूडेंट चाहिए। और आप सभी विद्यार्थियों को मैं कहना चाहूंगा कि कल मॉर्निंग में 6 बजे से आपका 100 नंबर का देखेगा 100 मार्क्स का इंपॉर्टेंट टेस्ट रहेगा। और ये टेस्ट कौन सा आपका 2020 की करंट अफेयर, जिसमें आपका इंपॉर्टेंट नियुक्तियां, जिसमें आपका क्या रहेगा सम्मेलन, ठीक है ना। 20 समझो 50 क्वेश्चन आपके करंट अपडेट्स रहेंगे और 50 क्वेश्चन आपका स्टैटिक gk या general awareness की बात करूंगा मैं, समझो सामान्य अध्ययन से रहेंगे आपका, लेकिन करंट बेस्ड ही रहेंगे कहीं ना कहीं, समझो। तो इस 100 नंबर का जो टेस्ट आपका उसमें अपना मूल्यांकन कीजिएगा, आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो अपने लिए सवाल तो बन जाएगा, ठीक है ना। चलिएगा, तो यहां पर सवाल का आंसर क्या आएगा आपका? बी आएगा। सतीश व्यास जो संतूर वादक हैं, सतीश व्यास क्या आपके संतूर वादक है, बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट बढ़ेंगे आपका अगले सवाल पर। गिरना, समझ आपका यहां पर क्या दिया गया, गिरना बांध कहां पर स्थित है? गिरना बांध ये कहां पर स्थित है आपका? उड़ीसा या आपका हरियाणा, या हरियाणा में होगा आपका, या तेलंगाना या महाराष्ट्र। तो गिरना बांध कहां पर हमारा ये महाराष्ट्र के अंदर है, ठीक है ना। गिरना जो डैम है बच्चा हमारा कहां पर है? महाराष्ट्र के अंदर है, ठीक है। आप सभी विद्यार्थियों को याद होगा पवनार आश्रम, पवनार आश्रम के बारे में वैसे मैं कई बार बताता भी आपको, लास्ट संडे को एक एग्जाम हुआ था किसी स्टेट के अंदर, तो वहां पर पूछा गया था कि पवनार आश्रम किससे जुड़ा हुआ है, तो आपको पता है तो कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा। महाराष्ट्र के अंदर जो हमारा पवनार आश्रम है ये किससे जुड़ा हुआ है, ऐसा सवाल पूछेगा, समझो आपका, तो आंसर क्या बनेगा आपका? हाँ, अक्षय चौहान जी कल 8 बजे क्लास होगी। मुझे इस संबंध में तो शायद नहीं होगी, मुझे जहां तक ध्यान है। अमित यादव जी कहते सर मॉर्निंग में ऑफलाइन क्लास नहीं चली, आज नहीं चली थी आपकी। अमित यादव बच्चा आज भी नहीं चली थी, आज तो नहीं चली थी आपकी क्लास। चलिए पवनार आश्रम कहां पर आपका ये महाराष्ट्र के अंदर है, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस राज्य में खजुराहो समूह, समझो आपका स्मारक, यहां पर क्या दिया गया, किस राज्य में खजुराहो समूह स्मारक जो विश्व विरासत स्थल है, तो ये तो आपको जब काफी बार बता चुका हूं, मध्य प्रदेश के अंदर। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आएगा आपका मध्य प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखेगा, 2020 में आपने एक नोवेल सुना जिसका टाइटल क्या था आपका? अंतिमा। समझो आपका अंतिमा की बात करेंगे तो अंतिमा शीर्षक उपन्यास का लेखक कौन है? तो ये किसके द्वारा लिखी गई आपकी? ये लिखी गई आपका सी आएगा, मानव कौल के द्वारा लिखी गई। समझो मानव कौल। नेक्स्ट बढ़ेंगे, हैरी वर्डन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? अलग अलग ट्रॉफी आपके आती है, तो यहाँ पर हैरी बच्चा आपका Warden trophy related which sports, तो ये किससे आपका हॉकी, गोल्फ या क्रिकेट या बैडमिंटन से, तो ये किससे संबंधित होगा आपका? क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका राइट आंसर क्या आएगा? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका बी, गोल्फ से संबंधित है। राइडर कप, ये भी पूछेगा आपका राइडर कप किससे है? तो गोल्फ से संबंधित है। टाइगर वुड का नाम याद रहेगा ना, बिल्कुल चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, ये रिपीट हो गया आपका। नेक्स्ट चलेगा आपका, नेक्स्ट देखिएगा आपका व्हीलर द्वीप कहां पर मौजूद है। अगला सवाल देखिएगा आपका व्हीलर द्वीप कहां पर मौजूद है। कई सारे बच्चे कहते हैं सर द्वीप क्या होता है? द्वीप बच्चा वो एरिया हो गया आपका जो चारों ओर से पानी से घिरा हुआ है। प्रायद्वीप क्या होगा? जो तीन ओर से पानी से घिरा हुआ है वो आपका प्रायद्वीप हो गया, ठीक है ना। और जो कहीं से भी पानी से नहीं घिरा हुआ है तो वो क्या होगी? लैंडलॉक कंट्री होगी, जहां पर चारों तरफ से जो किसी भी समुद्र को टच नहीं कर रहा है वो लैंडलॉक कंट्री होगी। समझो आपका चलेगा। तो व्हीलर द्वीप की बात करेंगे हम लोग कहां पर? ओडिशा के अंदर। चलिए नेक्स्ट पढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत ने अपना चालीसवां वैज्ञानिक अभियान निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसके लिए शुरू करा? अभी एक दल आपका चालीस दल, समझ चालीस सदस्यों का जो दल है आपका, जो गोवा से आपका अभी समझो गया था, ठीक है ना। तो ये किसके लिए आपका? अंटार्कटिका के लिए। ध्यान दीजिएगा, अंटार्कटिका के लिए चालीस चालीसवां बच्चा आपका वैज्ञानिक अभियान जो शुरू किया गया, तो ये कहां से आपका? अंटार्कटिका से शुरू हुआ, ठीक है, सॉरी गोवा से अभी शुरुआत की गई थी, कहां के लिए? अंटार्कटिका के लिए। नेक्स्ट बढ़ेंगे, सदाबहार क्रांति की बात की गई। एवरग्रीन जो रिवॉल्यूशन आपका ये किससे संबंधित है? तो नाम से ही पता चल रहा है आपको, कृषि के समग्र उत्पादन से। जैसे आप लोग जानते हो व्हाइट रिवॉल्यूशन, तो आपने क्या कहा? दुग्ध व्यवसाय से। समझो येलो रिवॉल्यूशन, तो ये आपका किससे था? आपका ऑयल सीड या सरसों से संबंधित है, ठीक है ना। उसी तरह से आपका ब्लू रिवॉल्यूशन आता है आपका, नीली क्रांति किससे, ऐसा पूछा जाता आपसे। नेक्स्ट समग्र क्रांति किससे आपका? समग्र क्रांति भी पूछता आपका, या संपर्क क्रांति पूछेगा आपसे कि संपर्क क्रांति किससे है, तो ट्रेनों को आपस में जोड़ने से था आपका, ठीक है ना, ट्रेन की पटरियों को आपस में जोड़ने से। डीआरडीओ के वैज्ञानिक ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया?
2020 में DRDO defence research development organisation के वैज्ञानिक ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये किया गया आपका किसे? बिल्कुल सही जाए गए आप लोग, किसे किया गया आपका? हेमंत कुमार पांडे। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई आपकी? उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई, याद है ना आप लोगों को? 1958 में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी, याद आ रहा है? चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। देखिएगा सरयू शहर कौन सी, सॉरी यहाँ पर सरयू के तट पर कौन सा शहर स्थित है? श्रीनगर, झेलम, समझो आपका अयोध्या सरयू नदी के किनारे। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका? श्रीनगर बचा हमारा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर झेलम। देखिएगा यहां से दो ही शहर सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, एक श्रीनगर पूछा जाता है तो दूसरा लेह पूछा जाता है। श्रीनगर आपका झेलम और लेह किसके किनारे? सिंधु नदी के तट पर है। तीन बजे की जो क्लास होती है उस क्लास में लगभग मैंने आपको जो रिवर सिस्टम है भारत के वो सारे सारे बता दिए, जितने भी रिवर आपके मेजर नदियां हैं वो सारी की सारी बता दी आप लोगों को, ठीक है ना। तो चलेगा अगले सवाल पर बढ़ेंगे हम लोग। अगला सवाल क्या दिया गया, रिसेंटली किन्हीं कारणों से न्यूज चैनल में देखा गया या न्यूज में कहीं पढ़ा गया आपका, तो जिसका नाम क्या आपका? तुलिहल हवाई अड्डा। तुलिहल हवाई जो समझो आपका तुलिहल एयरपोर्ट, ये कहां पर है, समझो किस राज्य के अंदर स्थित है? तो ये स्थित है हमारे कौन से, पूर्वोत्तर में, मणिपुर में स्थित है। अब मणिपुर का नाम आया तो मणिपुर के सीएम कौन है? आंसर देते रहेगा कमेंट्स में, मणिपुर के सीएम कौन है वर्तमान समय पर, तो आपका आंसर क्या आएगा? एन वीरेन। समझो कौन है अभी वर्तमान समय पर? एन वीरेन है। यहाँ के गवर्नर कौन है? तो आपने आंसर क्या देना है? नजमा हेमतुल्ला। जितने भी विद्यार्थी लाइव हैं सभी विद्यार्थी वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास में अंत तक बने रहेंगे। देखिएगा इस क्लास से आपको काफी फायदा होगा, आपकी तैयारी किस तरह से चल रही है सारी चीजें आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। माउंट बच्चा आपका हैरियट राष्ट्रीय उद्यान पर स्थित है। माउंट हैरियट राष्ट्रीय उद्यान पर स्थित है, यानी कहां पर आपका? अंडमान निकोबार में या असम में या जम्मू एंड कश्मीर में या गोवा में। तो माउंट हैरियट कहां पर हमारा ये, तो ये होगा हमारा कहां पर? अंडमान और निकोबार द्वीप में स्थित है। माउंट हैरियट नेशनल पार्क आपका कहां पर? तो ये अंडमान निकोबार में स्थित है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। देखिएगा प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? आपके सामने आ गया Prarthana Samaj. Who was the founder of the Prarthana Samaj? यहां पर दिया गया एनी बेसेंट, रास बिहारी बोस, आत्माराम पांडुरंग या बाल गंगाधर तिलक। तो प्रार्थना समाज की स्थापना किसने करी थी? तो ये की गई थी आपका किसके द्वारा? आत्माराम बच्चा पांडुरंग के द्वारा की गई थी ना। राइट आंसर बनेगा हमारे यहाँ पर क्या?
बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका सी, बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका सी, बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जैसे आपका ब्रह्म समाज पूछेगा राजा राम मोहन राय, समझो ब्रह्म समाज के बारे में पूछेगा तो आपका आंसर क्या आएगा? राजा राम मोहन राय। यदि आपसे पूछा जाए आर्य समाज तो दयानंद सरस्वती का नाम आएगा, ठीक है ना। चलेगा। नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला 2022 में होगा, तो कौन सा देश यहां पर जो चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है? देखिए 2022 में भारत विश्व पुस्तक मेले का आयोजन करेगा, तो चीफ गेस्ट के तौर पर कौन सी कंट्री को यहां पर बुलाया गया आपका? तो 2020 में वो कंट्री कौन सी होगी आपकी? बिल्कुल सही दिशा में गया आप लोग, फ्रांस। कौन सी कंट्री होगी आपकी? फ्रांस। कल मॉर्निंग में भी आपको इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मिलेंगे 100, जो कि आपका मॉर्निंग में 6 से लेकर 7 बजे के बीच में हमारी ये क्लास होगी। समझो आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे आपके, तो सभी विद्यार्थी ज्यादा से ज्यादा क्लास में बनेंगे, मॉर्निंग की क्लास में भी। नेक्स्ट बढ़ेंगे आपका न्यूजीलैंड की राजधानी कहां पर है? आपसे क्या पूछा जा रहा है? न्यूजीलैंड में अभी इलेक्शन होते हैं, समझो आपका न्यूजीलैंड के अंदर अभी इलेक्शन होते हैं, वहां पर प्रधानमंत्री चुने गए आपका, तो प्रधानमंत्री के तौर पर कौन चुने गए न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री? समझो आपसे कैपिटल पूछ लिया गया तो आपका कैपिटल कहां पर है? वेलिंगटन। यहां पर जो न्यूजीलैंड की कैपिटल अभी वर्तमान समय पर कहां पर है? वेलिंगटन के अंदर है, ठीक है ना। चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। आपका अगला क्वेश्चन देखिएगा, त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? ऐसा सवाल आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर क्या आएगा? Where is the Trimbakeshwar temple, ठीक है ना। त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? वाराणसी उत्तर प्रदेश, नासिक महाराष्ट्र, पुरी ओडिशा या बेंगलुरु कर्नाटक। त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है आपका? बिल्कुल नासिक महाराष्ट्र के अंदर गोदावरी नदी के किनारे। समझो आपका किस नदी के किनारे आपका ये? गोदावरी नदी के किनारे। और क्यों प्रसिद्ध है आपका ये? क्योंकि यहां पर कुंभ मेले का आयोजन होता है। आपको पता है कुंभ मेला चार स्थान पर होता है आपका, हरिद्वार, आपका प्रयागराज, नासिक और उज्जैन में। हरिद्वार गंगा नदी किनारे, प्रयागराज में त्रिवेणी घाट और आपका कहां पर उज्जैन के अंदर शिप्रा नदी और नासिक में गोदावरी नदी के किनारे इसका आयोजन होता है। चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल क्या दिया गया? किस दिन प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय डॉक्टर डे के रूप में, नेशनल डॉक्टर्स डे के रूप में मनाया जाता है? एनुअली प्रत्येक वर्ष डॉक्टर डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, तो कब किया जाता है?
चलेगा। इस सवाल का आंसर क्या आएगा आपका? तो मुझे तो एक जुलाई याद है, आप लोगों को बिल्कुल लॉक किया जाए, बिल्कुल लॉक किया जाए बच्चे। कौन सा लॉक किया जाए? टारगेट लॉक्ड कहते हैं कि सर सी को लॉक किया जाए, बिल्कुल लॉक कर दिया गया बच्चा, ठीक है ना। चलेगा, अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला सवाल क्या बनेगा हमारा? करनाल बट करके एक डिजीज होती है, तो ये किससे जुड़ा हुआ है? करनाल बट जो डिजीज है ये किस फसल से जुड़ी हुई है, यानी कि कौन सी क्रॉप से संबंधित आपका, ठीक है ना, कौन सी फसल से? धान की खेती से, मटर, राई या गेहूँ। करनाल बट किससे जुड़ा हुआ है? तो करनाल बट किससे जुड़ा हुआ है? बिल्कुल ये आपका जुड़ा हुआ है किससे? गेहूँ से। जैसे आपका टीका रोग, टीका रोग किससे आपका? मूंगफली से, यानी कि ग्राउंड नट से, समझो। अग्नि निर्जा रोग किससे आपका? सेबों से जुड़ा हुआ, ठीक है ना। तो ये पूछे जाते हैं आपके, करनाल बट गेहूँ से है, टीका रोग किससे आप समझो आपका ग्राउंड नट यानी कि मूंगफली से हो गया, और अग्नि निर्जा रोग किससे आपका? सेब से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे आपका, संविधान के कौन से अनुच्छेद में हमें समानता का अधिकार प्रदान है? राइट टू इक्वालिटी, जाति, धर्म, लिंग के आधार पर, समझो स्थान के आधार पर कहीं पर किसी में कोई भेदभाव नहीं होगा, सबको समानता दी जाएगी। राइट टू इक्वालिटी ये आपका फंडामेंटल राइट होगा, समझो आपका समानता का अधिकार। तो इसका वर्णन किया गया आपका आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट यानी कि भाग तीन के अंदर आर्टिकल 14 से लेकर 15 तक क्या दिया गया? समानता का अधिकार। देखिएगा आपको क्या दिया गया, राइट टू इक्वालिटी की बात की गई, समझो चलेगा। सबके लिए एक समान कानून होगा, ऐसा नहीं कि दो व्यक्तियों ने एक समान जुर्म करा और एक ही समय पर किया गया, दोनों को अलग अलग सजा दी जा रही है, ऐसा नहीं होगा। जिस समय पर आपका जुर्म किया गया उस समय पर जो कानून है उसी के तहत दोनों को एक समान सजा दी जाएगी, समझो चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, यहां पर देखिएगा इन क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों में वर्गीकृत किया जाता है। किन क्षेत्रों को देखिएगा, किस आधार पर, किस आधार पर हम लोग देखिए sector are the classified into public and private sector. तो किस बेस पर करते हैं हम लोग, तो ऑनरशिप के बेस पर। देखिएगा किस बेस पर, उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर ये किया जाता है, ठीक है ना। चलेगा। हाँ, शैफू गुप्ता बच्चे कहते हैं कि सर प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में हुई थी, चलेगा, ठीक है ना। हाँ, सोनिका यादव सर जी कंप्यूटर के क्वेश्चन भी ऐड कीजिएगा। बिल्कुल मैंने आपसे कहा ना कि अपना फीडबैक दीजिएगा, यदि कंप्यूटर के कम होते हैं या स्पोर्ट्स के कम होते हैं, बिल्कुल आप दीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा, तो याद रहता है कि ये चीजों को भी इसमें और शामिल करना चाहिए, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले चीजों पर। अगला सवाल देखिएगा, फसलों पर आक्रमण करने की कीट की जो प्राय कौन सी अवस्था सबसे ज्यादा हानि पहुंचाती है, कौन सी कंडीशन में सबसे ज्यादा हानि, हानि पहुंचाती है, तो ये आएगा आपका कौन सी कंडीशन में, तो कैटरपिलर।
कौन सा स्टेज होगा बच्चा, वो कौन सा फ़ेज़ होगा? कैटरपिलर फ़ेज़ में सबसे ज़्यादा हानि पहुंचाता है। चलिए नेक्स्ट पढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के बाद। समय 24 स्टूडेंट और चाहिए और हमारा काफ़ी समय के बाद मैं 100 बच्चों को लाइव देखूँगा, है ना? तो जल्दी से शेयर कीजिएगा इसी उम्मीद के साथ। प्रत्युष आनंद बच्चे का अभी सवाल है कि सर इसमें कंप्यूटर के सवाल जुड़ने चाहिए। चलेगा, जल्दी से आप लोग देखिएगा कल मॉर्निंग की क्लास में, कल मॉर्निंग की क्लास में 100 प्लस स्टूडेंट होने चाहिए और वो तभी हो पाएगा जब आप विद्यार्थी सभी लोग शेयर करेंगे। समझो मॉर्निंग में 6 से लेकर 7 बजे की जो क्लास होगी, ठीक है। देखिएगा हमारे पास या हमारे संविधान में समवर्ती सूची की सुविधा किस देश के संविधान से ली गई है, ये कौन से देश से लिया गया आपका, तो याद रखिएगा समवर्ती सूची, याद आ रहा आप लोगों को। देखिएगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सातवीं अनुसूची में जाते हैं आप लोग, जिसे तीन लिस्ट में बांटा गया, यूनियन लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और स्टेट लिस्ट। तो ये समवर्ती सूची जिस पर राज्य और केंद्र दोनों के पास क्या होता है, सहमति से बच्चा कानून बनाया जाता है, कुछ सब्जेक्ट ऐसे आपके, ठीक है ना। तो ये कहां से लिया गया आपका समवर्ती सूची की व्यवस्था हमारे संविधान में, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। चलेगा, देखते हैं आप लोग कितना याद है आप लोगों को। यदि मैं बात करूं फंडामेंटल राइट एफ आर यानी कि फंडामेंटल राइट कहां से लिए गए, आंसर दीजिएगा। फंडामेंटल ड्यूटीज समझो आपका मूल कर्तव्य। दो चीज पूछा मैंने आपसे, एक पूछा आपका मूल अधिकार और दूसरा पूछा आपका मूल कर्तव्य। ये दोनों के दोनों कहां से लिए गए, चलेगा। तो यहां पर राइट आंसर आ गया। यहां पर आप रूपाली आनंद बच्चे कहते हैं कि सर फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चन भी शामिल कीजिएगा, चलेगा, बहुत बढ़िया। देखिएगा फंडामेंटल राइट तो आपका यूएसए से और फंडामेंटल ड्यूटी आपका कहां से, रसिया से लिया गया, ठीक है ना, रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। देखिएगा मौलिक अधिकार और न्यायिक समीक्षा का विचार हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से लिया गया, तो इसी की मैं बात कर रहा था आपका, ये लिया गया आपका कहां से, यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, ये अमेरिका से लिया गया आपके मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट और न्यायिक समीक्षा, ठीक है ना, जुडिशियल रिव्यू की जो बात की जाती है आपका, ये कहां से लिया गया, तो ये लिया गया आपका यूएसए से, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। देखिएगा अगला सवाल क्या दिया गया, मैंने अभी बताया था ना आप लोगों को, जो ग्राउंड नट होता है उसमें टीका रोग तो होता है, लेकिन इसके लिए उत्तरदायी जो फंगस है, जो कवच है, ठीक है ना, जो कवक है, कवच नहीं, जो कवक है वो कौन सा होता है, समझो यहाँ पर क्या हो जाता है बच्चा आपका, तो याद रखना कवक इसके लिए कौन सा होगा, यहां ध्यान दीजिएगा, तो ये कौन सा फंगस होगा, बिल्कुल आपका स्कोरस जो आपका समझो यहाँ पर क्या होगा, सकोर्स आपका, ठीक है ना, पूरा आपका पर्सनेटा, समझो क्या दिया गया आपका सकोर्स आपका पूरा पर्सोनेटा करके दिया गया, ये कवक इसके लिए जिम्मेदार होगा, ठीक है ना आपका। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आपको वोट देने की आयु पहले 18 वर्ष थी, लेकिन अब आपका सॉरी पहले 21 वर्ष थी, अब 18 वर्ष कर दी गई। तो ये किस समय से किया गया, आपके पास ये अधिकार कब दिया गया कि पहले अट्ठारह इक्कीस वर्ष थी, अब 18 वर्ष कर दी गई, तो कौन से संविधान संशोधन के द्वारा, तो वो था आपका इकसठवां संविधान संशोधन 1989 के तहत। समझो इकसठवां संविधान संशोधन 1989 के तहत ऐसा किया गया, आपके वोट देने की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या बनता हमारा, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? आंसर देते रहेगा। सुल्तानपुर देखेगा, सुल्तानपुर आपका क्या है, बर्ड सेंचुरी है। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कौन से राज्य में है? आंसर देते रहेगा। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी मात्र में 20 बच्चों की आवश्यकता है, जिससे कि 100 बच्चे कंप्लीट हो जाएंगे। और काफी समय बाद मैं यहाँ पर 100 बच्चों को देखूंगा, क्योंकि हम लोग एक नए चैनल के अंदर थे और वहां पर हमें आप लोगों ने आए नहीं वहां पर क्लास में, समझो, और जिस कारण से दोबारा से क्लास आपकी यहाँ पर शुरू कर दी गई, क्योंकि मुझे आपके पास आना पड़ा ना कि आप लोग वहां पर गए। अब सबसे बड़ी बात क्या है, सुनना उन विद्यार्थियों को पड़ता है जो रेगुलर क्लास में रहते हैं या जो लाइव रहते हैं, है ना। चलेगा। तो सुल्तानपुर की मैं बात करूंगा तो सुल्तानपुर कहां पर हमारा, हरियाणा के अंदर। समझो यदि मैं बात करता हूं ओखला, तो ओखला कहां पर बच्चा आपका, ओखला बर्ड सेंचुरी दिल्ली के अंदर। नल सरोवर कहां पर आपका, तो आपका गुजरात के अंदर। केवलादेव घाना, तो ये कहां पर आपका, राजस्थान के अंदर। ये सभी के सभी आपके एग्जाम में पूछे गए, इसलिए बता रहा हूं आपको। ओखला आपका दिल्ली में, समझो ओखला बर्ड सेंचुरी कहां पर आपका, दिल्ली के अंदर। उसके बाद मैंने आपको कौन सा बताया, केवलादेव घाना बर्ड सेंचुरी राजस्थान में, और आपका नल सरोवर कहां पर है, तो ये आपका गुजरात के अंदर है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। किस मामले में यह घोषित किया गया था कि प्रस्तावना संविधान का एक हिस्सा है? ये किस मामले में घोषित किया गया था कि प्रस्तावना संविधान का ही क्या होगा, एक हिस्सा होगा? तो ये किया गया था आपका केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973। बिल्कुल देखिएगा प्रत्युष आनंद बच्चे ने यहाँ पर आंसर दिया, Khelo India youth game Haryana Panchkula 2021 में, ठीक है ना।
बिल्कुल नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला सवाल देखेगा, अगला सवाल क्या दिया गया, प्रथम भूमिगत रेलवे मेट्रो किस वर्ष शुरू किया गया? बिल्कुल देखेगा यहाँ पर, हाँ, बिल्कुल देखिए सोनिका यादव बच्चे ने काफी मोटिवेटेड लाइनें लिखी यहाँ पर। हाँ बिल्कुल देखिए, ये पहले जब आप लोग कमेंट्री देखते होंगे ना या कमेंट्री सुनते थे, समझो पहले जो हुआ करती थी तो उसमें ये बिल्कुल सिक्स लगेगा और हम लोग हंड्रेड क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलेगा, हम लोग बिल्कुल 88 पे पहुंच चुके हैं। चलेगा आगे बढ़ेंगे तो इस सवाल का राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका 1984, यानी कि कलकत्ता मेट्रो की बात की जा रही है। सबसे पहले कलकत्ता मेट्रो की बात की जा रही है। आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक छोटा सा सवाल है, वर्तमान समय पर भारत के ऐसे कितने शहर है जो मेट्रो से जोड़े गए? अब तक कितनी मेट्रो भारत में, जैसे दिल्ली, हम लोग कलकत्ता, समझ ऐसे बात करते हैं तो आपको ध्यान देना होगा कि अब तक मेट्रो कितने शहरों में है, अभी वर्तमान समय पर है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे आपका, भारतीय नागरिकता के संबंध में कानून में संशोधन करने का कौन सक्षम होता है? सिंपल सा सवाल, नागरिकता के संबंध में संशोधन करने का अधिकार किसके पास दिया गया या उसमें संशोधन करने में कौन सक्षम होगा? भारतीय राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद या सुप्रीम कोर्ट? तो यहां पर आंसर क्या आएगा आपका? ध्यान दीजिएगा, सिटीजनशिप के संबंध में कोई भी लॉ बनाना हो, अमेंडमेंट करना हो तो उसके लिए किसके पास अधिकार है? संसद के पास होगा। आर्टिकल कौन सा आपका? अनुच्छेद 11 के अंदर यह व्यवस्था दी गई है। अनुच्छेद 11 को आप लोग पढ़ोगे ना तो वहां पर यह व्यवस्था दी गई आपकी, समझो संविधान में संशोधन करना है तो वो कहां पर आपका अनुच्छेद 11 के तहत संसद के पास ये अधिकार दिया गया है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। चलेगा, जैसे 100 होंगे ना तो पार्टी मेरी तरफ से है, खर्चा आप लोग स्वयं करिएगा। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, 1947 में पहला केंद्रीय बजट किसने प्रस्तुत किया? देखेगा, Who presented first union budget 1947? 1947 में पहला केंद्रीय बजट किसने प्रस्तुत किया? तो ऐसा सवाल आपसे पूछा जाए तो आपका आंसर क्या आएगा? क्योंकि अभी 2021 में बजट पेश किया जाएगा तो भारतीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा किया जाएगा ना। तो सबसे पहले किसके द्वारा किया गया? बिल्कुल चलो देखिएगा इसका राइट आंसर क्या बनेगा आपका। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका आर के शनमुगम चेट्टी। 1947 में भारत के पहले केंद्रीय जो समझो बजट पेश किया गया था किसके द्वारा? आर के शनमुगम चेट्टी के द्वारा किया गया था। लेकिन भारत में जो बजट व्यवस्था की शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी कब से? 1860 में हुई थी। भारत में पहली बार जो बजट व्यवस्था की शुरुआत हुई थी कब से आपका? 1860 से, 1860 से भारत में बजट व्यवस्था की शुरुआत की जाती है। और ये किसके द्वारा की गई थी? तो जेम्स विल्सन के द्वारा। याद है आप लोगों को, जेम्स विल्सन के द्वारा शुरू की गई थी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला सवाल देखेगा, क्या राष्ट्रपति को महाभियोग से हटाया जा सकता है जो केवल लाया जा सकता है? देखिएगा, भारतीय राष्ट्रपति को इंपीचमेंट के द्वारा हटाया जा सकता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 61 में यह व्यवस्था दी गई, लेकिन ऐसा बिल कौन लाएगा? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, राज्यसभा के द्वारा या महाभियोग के माध्यम से लोकसभा राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा? समझो तो यहां तक ध्यान दीजिएगा, यदि भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया शुरू होती है तो उससे पहले 14 दिन पहले भारतीय राष्ट्रपति को आर्टिकल 61 के तहत क्या होता है? सूचित करना होता है, समझो 14 डेज पहले, ठीक है ना। और ये बिल किसी भी या इस तरह का बच्चा कोई भी प्रस्ताव किसी भी सदन में लाया जा सकता है। महाभियोग की प्रक्रिया समझो आपका लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य इसमें क्या होते हैं? भाग लेते हैं। इंपीचमेंट की व्यवस्था में सभी सदस्य भाग लेंगे लोकसभा और राज्यसभा के। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला सवाल देखिएगा, मॉडर्न हिस्ट्री से आपके कुछ महत्वपूर्ण सवाल इसी तरह से आपको देखते हैं आप लोगों की हिस्ट्री में कितनी पकड़ है आप लोगों की, ठीक है ना। हिस्ट्री में आप लोगों को मॉडर्न हिस्ट्री आपका आधुनिक भारत का इतिहास है, क्योंकि हमारे लेटेस्ट में अगर कोई एग्जाम होगा तो देखिएगा डू एंड डाई का नारा किस कांग्रेसी नेता के द्वारा दिया गया था? 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान डू एंड डाई का नारा दिया गया था, करो और मरो का जो नारा दिया गया था किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा। बिल्कुल बहुत बढ़िया, महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था, ठीक है ना, बिल्कुल। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखेगा, अंग्रेजों के द्वारा भारत में अपना पहला उद्योग स्थापित किया गया था, तो कहां पर किया गया था? ऐसा सवाल पूछा जाए हमसे, अंग्रेजों के द्वारा पहला, तो कहां पर? सूरत के अंदर। कब आपका? 1607 ईस्वी में। आप सभी को पता होगा लगभग लगभग कब आपका 1607 ईस्वी में आपका पहली बार ये आपका उद्योग शुरू किया गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला सवाल देखेगा।
26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष हम लोग किस रूप में मनाते हैं? गणतंत्र दिवस के रूप में, रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। लेकिन प्रथम स्वतंत्रता दिवस के रूप में किस वर्ष मनाया गया था, ऐसा सवाल पूछा गया तो आपका आंसर क्या होगा? इन विश्व आप समझो आपका, तो 26 जनवरी को पहला इंडिपेंडेंट डे हम लोगों ने कब मनाया था? 1930 में मनाया था। कब मनाया था आपका? 1930 में मनाया गया था, ठीक है ना। तो निम्नलिखित में से कौन सा आपका आएगा? तो राइट आंसर आएगा आपका 1930। यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन था, कब का? उन्नीस सौ उनतीस का, उसमें पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई। इसी आधार पर जनवरी 1930 में, यानी कि 26 जनवरी 1930 को हम लोगों ने शुरुआत करी। किस रूप में? स्वतंत्रता दिवस को मनाए जाने के रूप में। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बनता है आपका? देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया, ये भी मॉडर्न हिस्ट्री से है। देखिए आपका मॉडर्न हिस्ट्री में कितना आप लोगों को आसान सवाल तो है, लेकिन थोड़ा सा समझना पड़ेगा। बंगाल के अंदर स्थायी राजस्व समझौता किसने पेश किया था? यहां पर पूछा गया आपका, समझो यहां पर दिया गया, देखिएगा अच्छा सवाल आपका, बंगाल का स्थायी राजस्व समझौता किसने पेश किया था? यानी कि बंगाल के अंदर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में जो स्थायी बंदोबस्त यानी कि परमानेंट सेटलमेंट व्यवस्था लाई गई थी, तो वो किसके द्वारा आपका? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा, बिल्कुल लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिएगा हमारा कौन सा है, यहां पर पूछा गया था, देखिएगा पहली बार जब भारतीय प्रधानमंत्री यानी कि स्वतंत्रता के बाद भारतीय प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा जो स्पीच दिया गया था, तो उस समय पर क्या कहा गया था? इन शब्दों को भी कहा गया था, आधी रात के समय पर जब दुनिया सोती है तो भारत जीवन और स्वतंत्रता के लिए जागता है। और आज वर्तमान समय पर यह स्थिति हमारे प्रतियोगी परीक्षाओं के विद्यार्थियों की है। समझो आजकल देखेगा आधी रात में सब, समझो आधी रात में के समय जब दुनिया सोती है तो भारत जीवन और स्वतंत्रता के लिए जागता है। तो ये तो आज के समय पर अगर मैं कहूं तो सबसे ज्यादा अपने प्रतियोगी परीक्षार्थी जो है, समझो रात्रि में तो मुझे नहीं पता पिछले एक डेढ़ साल में कभी सोए होंगे, बहुत सारे बच्चों की एक कहानी होगी, ठीक है ना, और मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं। तो देखिएगा ये किसके द्वारा कहा गया था? ऐसा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा अपने स्पीच में कहा गया था। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर।
मैं बहुत सारे बच्चों की देखो लगभग लगभग अगर 93 94 बच्चे हैं तो 90 बच्चों की कहानी तो यही है। पहले तो सबकी यही कहानी है कि लगभग उन्होंने पिछले कितने समय से रात्रि में सोए नहीं होंगे। समझो प्रति जो प्रतियोगी परीक्षा है वहां पर हर कदम पर कंपटीशन है। पहले तो एग्जाम का कंपटीशन होता तो अलग बात थी, यहाँ पर सिस्टम के साथ कंपटीशन है, कब पेपर होगा, कब बच्चे, सब बहुत सारी चीजें हैं, समझो। तो देखिएगा यही कहीं ना कहीं कंपटीशन का हिस्सा है। भारत का पहला समाचार पत्र जो अंग्रेजी में पेश किया गया था यह किसके द्वारा किया गया था? जेम्स अगस्ता हिक्की के द्वारा। कब किया गया था आपका? 1780 ईस्वी में। चलेगा, जेम्स अगस्ता हिक्की के द्वारा किया गया था। तो पहला किसके द्वारा? बिल्कुल नेक्स्ट बढ़ेंगे, देखिएगा जेम्स अगस्ता हिक्की के द्वारा किया गया था, ठीक है ना, जिसका नाम क्या था आपका? बंगाल गजट। समझो बंगाल गजट जो जेम्स अगस्ता हिक्की के द्वारा। नेक्स्ट बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किसे डेजर्ट फॉक्स के नाम से जाना जाता था? तो ये था आपका जर्नल रोमेल को, ये बच्चा आपका जर्मनी का था आपका, तो जर्नल रोमेल को, इरविन रोमेल को, जिसका निक नेम क्या था आपका? डेजर्ट फॉक्स के नाम से भी से जाना जाता था, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का। माउंटेग्यू, माउंटेग्यू क्या था उस समय पर? भारत का सचिव था। समझो जो सचिव की बात करेंगे तो माउंटेग्यू। और चेम्सफोर्ड क्या था? भारत के अंदर गवर्नर था। आपको पता है कि ब्रिटिश गवर्नर चेम्सफोर्ड था और जो सचिव था अंग्रेज के अंदर भारत का वो कौन था? माउंटेग्यू। तो 1919 में ये अधिवन अधिवेशन आता है जिसे भारत शासन अधिवेशन के नाम से या अधिनियम के नाम से आप लोग जानते हो, जिसे काला कानून भी कहते हैं, जिसे रॉलेट एक्ट के नाम से भी जानते हो आप लोग, समझो। इसी के बाद तो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुई थी, समझो आपका। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। वांडीवास का युद्ध आपका सत, लगभग कितना 1760 के आसपास होता है। वांडीवास का युद्ध जो भारत के अंदर नहीं, कहीं ना कहीं यूरोप में, ये आपके यूरोप के अंदर समझो सत्ता विस्तार की जो नीति थी या जो व्यापार के लिए उस समय पर यूरोपियन कंट्रियों के बीच में कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धा थी, उसी आधार पर हुआ था। तो देखिएगा वांडीवास का युद्ध 1760 ईस्वी में होता है, लेकिन ये कहां पर था? बैटल ऑफ वांडीवास, जो कि अंग्रेजों के बीच में, समझो तो कौन सी दो कंट्रियों के बीच में था आपका? तो ये था आपका बिल्कुल अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में होने वाला, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? 28 दिसंबर, 28 दिसंबर 1885 को 1885 में क्या होता है? इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना होती है। उस समय पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना ब्रिटिश काल में क्यों की गई थी? अंग्रेजों ने अपने यहां पर देखिएगा भारत में काम को करने में आसानी हो, समझो, तो उस तरह से एक एडवाइजरी ग्रुप के तौर पर बनाया गया था। एक सलाहकारी बच्चा ग्रुप के तौर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया गया था कि उसने नहीं पता था कि आने वाले समय पर यही हमारे लिए कहीं ना कहीं मुसीबत खड़ा हो जाएगी, ठीक है ना। तो याद रखेगा किसके द्वारा की गई थी, तो उस समय पर कौन होंगे, बिल्कुल आपका एल वन बच्चा ए ओ ह्यूम, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या आपका एलन एक्टोवियन बच्चा आपका ह्यूमन, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे ह्यूम के द्वारा। नेक्स्ट बढ़ेंगे 1916 में कलकत्ता में होम रूल लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो 1900 यहां पर किसके द्वारा की गई थी, तो ये की गई थी आपका किसके द्वारा, 1900 बच्चा आपका 16 में, तो किसके द्वारा की गई थी आपका, अच्छा क्वेश्चन से आपका। तो यहाँ पर दो चीज आएगी आपका, एक तो एनी बेसेंट का नाम आता है, दूसरा बाल गंगाधर तिलक का नाम आएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया गया महात्मा गांधी जी के राजनैतिक गुरु कौन थे। सभी के सभी सवाल आपका मॉडर्न हिस्ट्री से है। महात्मा गांधी जी के राजनैतिक गुरु कौन थे, तो यहां पर किसका नाम आएगा, बिल्कुल देखिएगा गोपाल कृष्ण गोखले जी, समझो गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। हाँ बिल्कुल देखिए बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने कि जिस समय पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई उस समय पर अंग्रेज गवर्नर कौन था, तो डफरिन उस समय पर अंग्रेज गवर्नर था। उस समय पर समझो आपका अंग्रेज गवर्नर था। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर, सामाजिक कार्य के लिए 1897 में कोलकाता में क्या होता है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना होती है, तो किसके द्वारा की गई थी, कोलकाता में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने करी, तो ये की गई थी किसके द्वारा, स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी। और इसका मुख्यालय कहां पर आपका, तो इसका मुख्यालय कहां पर है, बेलूर मठ के अंदर। बिल्कुल आपका सही आंसर होगा, ठीक है ना, बेलूर मठ के अंदर है, ठीक है ना। जय श्री कृष्णा। बच्चे कहते हैं यहाँ पर 100 हो गया, बिल्कुल 100 बच्चे लाइव हो गए, बहुत बढ़िया। उषा प्रजापति जी कहते हैं कि सर पार्टी होनी चाहिए। देखो बिल्कुल पार्टी होगी, आप सभी विद्यार्थियों की पार्टी होगी। जल्दी से आप लोग सिलेक्शन लीजिएगा। और मैं तो यही उम्मीद करता हूं कि एक दिन यहीं पर स्टूडियो में बैठ के मैं आप सभी विद्यार्थियों का इंटरव्यू ले रहा हूं। समझो मेरे पास समय का अभाव रहेगा कि मैं एक दिन में कम से कम दो बच्चों का इंटरव्यू लूं, ठीक है ना। आने वाले समय पर यह भी होने वाला है कि जो हमारे ऑनलाइन स्टूडेंट है जिन्होंने रेगुलर तैयारी करी, कहीं ना कहीं उनका सिलेक्शन होने के बाद मैं इसी उम्मीद के साथ हूं बच्चा कि जिस दिन आप विद्यार्थियों का जो रेगुलर क्लास में जुड़े, चाहे कोई सा भी जॉब समझो, कोई सी भी किसी भी डिपार्टमेंट में हो, चाहे वो हमारा समझो आपका टेक्निकल हो चाहे नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट से जुड़े बच्चे हो, ठीक है ना, तो वो अपना अनुभव जरूर शेयर करेंगे। वो समय जल्दी से आएगा और जल्दी एग्जाम हो और आपका सिलेक्शन हो, ठीक है ना। तो बिल्कुल पार्टी, बिल्कुल पार्टी होगी आप लोगों की, चलेगा। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। और उससे पहले सुनिएगा आप लोग, कल मॉर्निंग में 6 से लेकर 7 बजे आपका क्या रहेगा, 100 नंबर का टेस्ट रहेगा, जैसे पिछले हफ्ते रहा आपका, ठीक है। और इसमें भी आपको लगभग बच्चा इसी रिकॉर्ड, यानी कि पिछले काफी समय के बाद मैंने 100 बच्चे आज लाइव देखे, तो उसमें आप लोगों ने काफी सहयोग करा, आपने शेयर करा, तो आज भी आपको यही करना है, समझो आपको भी यही करना है कि मॉर्निंग में भी इसमें मैक्सिमम स्टूडेंट होने चाहिए। उससे क्या होता है ना, एक मोटिवेशन मिलता है कि आप लोगों के लिए बहुत सारी नई चीजों को ढूंढने का और बहुत सारी चीजें बताने का बच्चा अलग ही उत्साह होता है हमारे बीच में, ठीक है ना। तो सभी विद्यार्थी कल मॉर्निंग में क्या रहेगा, 2020 के करंट अफेयर रहेगी आपका 100 सवालों में, ठीक है ना, जिसमें आपका स्पोर्ट्स हो गया, इंडियन कल्चर हो गया, आपका समितियां हो गई, ये सारी चीजें वहां पर देखने को मिलेगी 50 सवाल। और 50 आपका वही करंट बेस्ड आपके gk, जैसे किसी देश की करेंसी पूछ ली, कोई परियोजना पूछ ले आपकी, ये सहायक नदियां पूछ ली, ठीक है ना, ये सारी चीजें आपका कल 100 नंबर का आपका टेस्ट पेपर रहेगा। तो आप सभी विद्यार्थी उस क्लास में लाइव रहेंगे मॉर्निंग में 6 से लेकर 7 बजे, ठीक है ना। अगर 7 से थोड़ा एक्स्ट्रा भी चला गया तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि कल हमारे पास समय है। तो सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, और सभी मॉर्निंग में जितने अभी लाइव हैं सभी लोग कोशिश करिएगा कि मॉर्निंग में भी लाइव रहेंगे। बाकी आपके हाथ में निर्णय है, आपकी नींद खुलेगी तो लाइव आ जाएंगे, मैं तो आपके लिए प्रेजेंट बिल्कुल रहूंगा। धन्यवाद।